तो भाई बजाज की Pulsar RS200 का न्यू वेरियंट 2023 मोडल मार्केट में आ चुका है ये बाई कब आपको बजाज के शोरूम पे भी मिल जाएगी और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बजाज ने स्पाइक के अंदर क्या चेंजिस किये हैं क्या स्पाइक के अंदर नया है बजाज से हमारी एक्सपेक्टेशन काफी जादा थी हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बजाज NS200 के जैसे RS200 के अंदर भी काफी सारे अफग्रेड करेगी लेकिन बजाज ने ऐसा RS200 के साथ नहीं किया उस भाई का डिजाइन और स्टाइल अभी भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा पहले आता था और चेंजिस के बारे में बात करें तो भाई RS200 का जो नया मोडल है 2023 मोडल उसके अंदर चेंजिस इंस्टुमेंट कॉंसोल के अंदर हो गए है अब उसके इंस्टुमेंट कॉंसोल में आपको गियर पोजिशन इंडिकेटर मिल जाएगा जो पहले नहीं मिलता था सेकिंड चेंज यह है कि इसके अंदर आपको ट्रिप मीटर मिल जाएगा जो पहले नहीं मिलता था और उसके साथ distance to empty भी मिल जाएगा So NS200 के नए model के इंदर जो instrument console में features आ गए है वहीं same features RS200 के नए model के इंदर भी आ गए है Instrument console में आपको gear position indicator, trip meter, distance to empty ये features मिल जाएगे जो पहले नहीं मिलते थे और next change ये है कि ये bike अब E20 compatible है यानि की 20% ethanol और 80% petrol के mixture पर ये चल सकती है Bike में वहीं same 199.5cc का liquid cooled DOHC engine है लेकिस के इंदर BS6 phase 2 compliant engine आ गया है जिसके इंदर OBD2 sensor है जिसके वज़े से ये BS6 phase 2 के mission norms को follow कर पाएगी और बाकी changes देखा जाए तो bike में और कुछ भी नहीं है हमें expect कर रहे थे कि इसमें upside down front fox बजाज offer करेगी NS200 के जैसे तो वो bike में नहीं आए है bike में वहीं same telescopic type के front fox है adjustable monoshock suspension है 300mm की front में disc brake है 230mm की rear में disc brake है और उसके साथ में dual channel ABS भी है जो bike में पहले भी आता था So suspension setup और braking system के अंदर कोई भी difference नहीं है bike की mileage आपको 35kmbL के आसपास की मिलेगी और bike में LED headlight भी नहीं है वहीं same halogen projector headlight है और उसके साथ में LED DRLs भी है So बजाज ने bike में LED headlight भी offer नहीं करी है वहीं same halogen headlight है LED indicators है और वहीं same crystal LED tail light है जो पहले आती थी showroom पे आपको इस spike के 3 colors मिल जाएंगे जिसमें first है brunt red second है peter gray और third है white और तीनो colors में dual tone type की color combination है bike का एक शूर्म प्राइज से वल लेक 71,000 bike के प्राइज में कोई भी difference नहीं है बजाज ने इसका प्राइज बिल्कुल भी नहीं बढ़ाया है So इसका on road प्राइज आपको दिल्ली में दो लाग रुपे के आसपास ही मिलेगा और bike के low wheels का design भी बिल्कुल वैसा ही है 24.5 PS की power है 18.7 Nm का torque है और 6 speed gearbox है bike में 13 liters की इसकी fuel tank capacity है 100 upon 80 section का front में tire है 130 upon 70 section का rear में tire है dimensions के बारे में बात करें तो इसका weight 166 kg है ground clearance 157 mm है और fuel tank capacity 13 liters की है तो भाई Bajaj की Pulsar RS200 का 2023 model BS6 phase 2 compliant variant Bajaj के showrooms पे आना start हो गया है अगर आप interested हो इस spike को purchase करने में तो आप इसकी bugging करवा सकते हो और अपने nearest Bajaj के showroom पे विजिट करके देख सकते हो इसमें तो कोई doubt नहीं है कि spike में engine काफी powerful है क्योंकि segment में इसकी performance काफी अच्छी रहती है और अभी भी bike का design and style देखने में काफी अच्छा लगता है क्योंकि bike में काफी sporty design है aerodynamics काफी अच्छे है और अभी भी market में ये fully fed sports segment में एक value for money machine है जिसके instrument console के इंदर features upgrade हो गई है अभी ये E20 compatible है BA6 phase to compliant इसके इंदर engine आ गया है जिसका price बजाज ने नहीं बढ़ाया है तो भै आप comment box में जरूर बताना बजाज की ये pulsar RS 200 आप purchase करोगी या नहीं और हमारी जो expectations थी बजाज से RS 200 को लेके उसकी बारे में आपका क्या ख्याल है तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में Till then ride safe, drive safe